नमस्कार, प्रदेश समाचार में आपका स्वागत है, मैं हूँ शिवेंद शुकला दरसल ग्राम सलईया, तैसील राजनगर थाना सटेई निवासी, मदन मोहन पांडे जिसके उम्रे लगबग 30 वर्ष थी, विगत 12 वर्षों से मानसिक विक्षिप्त था, घर के लोगों ने जानफूप करके रोग को और भी बढ़ा लिया था हालत जादा खराब होने पर मदन मोहन पांडे को उनके परिजनों ने एक कमरे में बंद करके रख दिया, गाउं के ही अवद किशोर अगनी होत्री ने इस मामले में संजय शर्मा से मुलाकात की और उसके बाद नायपालिका के सहयोग से मनुरोगी को मानसिक आरूग शाला भरती करा दिया गया है, बता जा रहा है कि तीन वर्ष पहले विजावर ने आधीश के आधीश पर भरती कराए गया था और छे साथ माह में ही स्वस्त हो गया था, लेकिन परिजनों ने उसे मानसिक आरूग शाला से बाहर नहीं निकाला, देख कि मानसिक आरूग शाला के क कर्मिचारियों ने कई बार और पिता से आग्रह किया कि वे अपने बेटे को वापस लेया है जब परजय उसे लेकर नहीं आये तब आरुग शाला के कर्मिचारियों ने पुलिस की सहयता से उसे घर जाकर सुपर कर दिया मदन मुहर पांडय पूर्ता स्वस्थ है और खेती ब किसके दार पहुंचा है गया अब अब जिस कैसा है अब साइए अच्छा हो गया पूर्दा स्वस्थ हो गया अब तो हिया संजय सर्मा की बहुता अभारी है उनकी माध्यम से और हमाई जी आवटकिसूर की माध्यम से मतला हमें सब्सक्रा मिली और उनने भिजवाओ ने आल अब जाय भी गए और फिर साथ में ग्वालियर भी गए अच्छा चलो ठीक और कितेक दिन रहें लगवदें हमाय अंदार में तो धाई साल तो रहे ही लए हैं तो बहुत दिनों से कम से कम इनको वो गया हो गया है चाहे 15 साल लगवद पहले मैं लाज़े लाज च्छा रहा कुछ साला में भारती करो, संजय सर्मा के द्वारा भारती करो, कैसे पहुंचे होते ग्वालियर, मैं तो पता नहीं जैसे लेगा, अच्छा, नाओ का है, मंदन मौहन बांदे, चलो बहुत अच्छा, तो अब आप तो पूर्टा ठीक हो आप, के कचु दक करते हैं, अजया, दवाई हमाई ले रहें नहीं में, दवाई दीत रही हो,